दोस्तों, अगर आपको फ़ोन देखने की बहुत ज़्यादा आदत है और आप इस पर कंट्रोल रखना चाहते हैं और अगर आपके पास एमआई का फ़ोन है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि किस एक छोटे से फीचर की वजह से आप ये जान सकते हैं कि आपने आज अपना फ़ोन कितनी बार इस्तेमाल किया है और कौन-कौन से एप्लीकेशन को आपने कितनी देर तक इस्तेमाल किया है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रविंद्र और आप देख रहे हैं Technical Raahi। दोस्तों, अगर आपके पास एमआई का फ़ोन है तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ऑप्शन को खोलना है और सेटिंग ऑप्शन में स्क्रॉल करते हुए आपको यहाँ पर चले जाना है digital wellbeing and parental control पर। यहाँ पर जाने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपने अपने फ़ोन को आज कितनी बार, कितनी देर के लिए कौन से ऐप का इस्तेमाल किया है। जैसे फेसबुक पर हम देखें तो फेसबुक पर हमने सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया है आज, और आज छः मिनट के लिए मैंने फेसबुक इस्तेमाल किया है। अगर कल की बात करें तो कल मैंने एक घंटे सत्तावन मिनट तक फेसबुक का इस्तेमाल किया था। जैसे दूसरे ऐप की बात करें तो सेटिंग ऐप को मैंने आज कितनी बार खोला है, सेटिंग ऐप को मैंने आज दो मिनट के लिए इस्तेमाल किया है और मैंने देखिए इस पर दो मिनट का समय बिताया है। यहाँ डेली की जगह अगर आवरली बात करें तो एक आवर में मैंने कितनी बार इस ऐप को ओपन किया है वो पूरी डिटेल यहाँ से देख सकते हैं। साथ ही आप इसको, इसको कंट्रोल इस तरीके से कर पाएंगे कि आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपने इसको कितनी बार ओपन किया है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप फ़ोन को कितनी देर तक इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाकर इस चीज़ को चेक कर सकते हैं कि आप पर्टिकुलर ऐप का इस्तेमाल कितनी देर तक कर रहे हैं, कहीं आपको उसको देखने की आदत तो नहीं लग गई है। अगर आप YouTube videos बहुत ज़्यादा देख रहे हैं और उस पर कंट्रोल पाना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितनी देर तक YouTube videos देखे, आपके फ़ोन में कितनी बार नोटिफिकेशन आया। आज 38 टाइम्स आपके नोटिफिकेशन आए और मैंने मेरे फ़ोन को 5 बार आज अनलॉक भी किया है। तो यहाँ से मैं आसानी से चेक कर सकता हूँ और अपने आप पर कंट्रोल रख सकता हूँ। तो वीडियो आपको कैसा लगा, पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक करना।